बिसमिल्ला है रह्माने रहीम, असलाम अलेकूम, उमीद करती हूँ, आप लोग बहुत मज़े में होंगे और बहुत मज़े मज़े के खाने एंजॉय कर रहे होंगे सर्दियों में मिक सबजी हर घर में बनाई जाती है, लेकिन आज मैं आपको ऐसी सबजी बनाने सिखाऊंगी जो आप बड़ी शांसे किसी दावत में भी सर्फ कर सकते हैं इतनी मज़ेदार, इतनी टेस्टी कि आपके महमाना आपकी तारीफ करते नहीं ठाकेंगे तो चलिए शुरू करते हैं, यह असान मकर बहुत टेस्टी रेसिपी जो घर में ही मौजूद इंग्रीटियन से बनाई जाएगी तो सबसे पहले एक पैन में मैंने ले लिया है ओईल, तकरीबन कोर्टर कप ओईल में एक चौट प्यास को मैं करूंगी फ्राइ, फ्राइ इतना करना है कि यह सॉफ्ट हो जाए, दी में आज में चम्चा चलाते हुए इसको फ्राइ कीजिए, सबजीव के रेसिपीस में हमे तो आप अगर चम्चा नहीं चलाएंगे तो वो डार्क होना शुरू हो जाएगी, जैसे ही इसमें कलर चेंज करना शुरू किया, मैंने एक टी स्पून डाला है, इसमें जीरा, तीम छोटी वाली हरी मिर्चे चौप करके इसमें डाल दी है, और अब मैं चम्चा चलाते रह ताकि लेसन अधर का कच्छा पन थोड़ा दूर हो जाए, इसके बाद इसका कुकिंग प्रासेस स्टाप करने के लिए इसमें डालोंगी दो टेबल स्पून की जितना पानी, अगर पानी यहां पे ना डालती मैं, तो सारा मसाला डार्क हो जाता और हमारी जो डेश है, उसक के डाले हैं और इसके साथ ही मैंने मतर डाल दी ओ, जाता है काहिए, इसमें के मौंटिटी आपके ऊपर मुनहसेरे आपको जो अचैगा पसंद हो जाही जो ऊचीर Carnal और ना यौने दो डाली चै काहिछ को दो nightmare कर देए तो ए उपट पलड कर लीचे जिए मसाला ऑच्छा से तो अब इसमें डालेंगे यह सिर्फ color enhance करने के लिए होता है इसमें कोई तेजी नहीं होती तो alternately आप दोनों चीज़े यूज़ कर सकते हैं यहां इन सब मसालों को अच्छे से कर लूँगी mix और इसके साथ ही मैंने डाला था quarter cup पानी क्योंकि यह hard vegetables हैं इनको गलने के लिए थोड़ से पानी दरकार होता है अगर हम नहीं डालेंगे तो यह जल जाएंगी camera कबर नहीं कर साका लेकिन quarter cup पानी डाल के मैंने इसे ढख कर हल की आज में 10 minute के लिए पकने शोड़ दिया था ताकि यह सबजी आची तरह से गल जाएं यह देखें सबजीया गल चुकी है यहां पर अब इसमें मैं टिमाटर डालूगी टिमाटर शुरू में मैंने इसलिए नहीं डाले थे कि टिमाटर किसी भी चीज में आप पहले डाल देंगे तो उसका गलने का टाइम इंक्रीज हो जाएगा तो यह देखें दो टिमाटर मैंने मिक्सी में पीस लिये थे आप बारी बारी काटके भी डाल सकते हैं और यह डालने के बाद अब मैं आज को थोड़ा तेज कर दूगी और आज तेज करके चमचा चलाते हुए मैंने इसे पानी ड्राय कर लें तक पका लेना है तो यह देखिए पानी यहां पे कदरे ड्राय हो चुका है और इसमें अब जाएगी गोबी गोबी एंड में इसलिए क्यूंकि यह जल्दी गल जाती है अगर आप शुरू में डाल देंगे तो बिलकुल मैश हो जाएगी और एक ग्रेवी किसी शकल इख्तियार कर लेगी तो हमें साबुत साबुत चाहिए तो इसे हम एंड में डालेंगे और इसके बाद जो फ्लेवर इंहांसर्स हैं हमारे जो गेम जिंजर्स कहलाते हैं वो इसमें जाएगी गोबी को पी डालके मैं मिक्स कर रही हूँ अच्छे से ताके इसमें मसाला कोट हो जाए और ये बिलकुल भी फैमली से अलग ना लगे अच्छी तरह से इसे अलट पलट डीजिए सबजियों को उपर नीचे कर लीजिए लेकिन हलके हार से क्योंके बाकी चीज़ें गली हुई है उनको हमने तोना नहीं है तो ये जब मिक्सिंग हमारी तरीके से हो गई तो इसमें एक हीप्ट टेबल स्पून मैंने डाले है क्रीम का आप चाहिए तो घर की ताजी बलाई भी उस कर सकते हैं ये बहुत इंपॉर्टन्ट है इस रेसिपी में और ये बिल्कुल डिश का फ्लेवर ही चेंज कर देगी आप बिल्कुल ओमिट मत कीजेगा इस तरह से ट्राय करके देखेगा आपको बहुत मज़ाएगा चार से पाँच हरी मिर्चे डाल दी है मैंने थाबट ताकि अगर किसी को तेज मिर्चे रेकुाइड हो तो वो इसे तोड़ के खा सके एक हैंडफूल डाल दी है हरे थनी के पत्ते ताजे एक से सवा इंच का टुक्रा अद्रक का मैंने बारी काट लिया था वो इसमें मैं डाल रही हूँ और अब इसको ढग दूँगी और हलकी आज में 10 मिनिट तक को करोगी यह देखिए 10 मिनिट हो चुके हैं और यह मज़िदार सी हमारी मिक्स सबजी तयार है जरूर ट्राइ कीजेगा इस तरीके से आइम सो शौर के जो सबजियां नहीं भी खाते उनको भी बहुत पसानाने वाली है और यह इतनी वसिदार सब्सी है कि आप आराम से दावातों में भी इसे अपने महमानों को सर्फ कर सकते हैं तो जरूर ट्राइ कीजेगा और मुझे दूआ में लिए तो लाक कीजेगा मिने चानल को सब्स्राइब पीजिए और लेकिन दावाना मत भूलिएगा थैंकिस सो म सकते हैं।